प्रेंट्स वेलकम बैक तो दे चैनल आज हम करने वाले हैं पतांजली के रस्क का रिव्यू पतांजली दो तरह के रस्क मैनफ़ेक्ट्चर करता है एक आठा दूद रस्क और एक है सुजी इलाइची रस्क रस्क आप सब जानते हैं कि चाय के साथ दूद की सबाद खाने में बहुत मज़ा आता है सुबह खाली पेट जब सुफर्स टी लेते हैं या बिस्किट या चाय या शाम को जब भी हम चाय लेते हैं तो रस्क या बिस्किट जरूर खाते हैं क्योंकि खाली पेट चाय कभी पीनी ने चाहिए और रस्क तो वैसे ही खाने में बहुत स्वधिश लगते हैं मीठे मीठे होते हैं और बच्चों को बहुत पसंद आते हैं और यह इलाइची वाले रस जो होते हैं इसमें इलाइची का फ्लेवर आता है यह दूद वाले रस में बच्चों को बड़ा अच्छा लगता खाते वे दूद का दूद के साथ यह खाना बहुत जादा पसंद करते हैं बच्चे दूद वाला रस तो आज हम यह दोनों ट्राई करने वाले हैं तो सबसे पहले मैं लेता हूँ आटा दूद रस यह देख सेखते हैं आटा दूद रस इसकी मैं नुट्रिशनल वैल्यू बताऊंगा कितने का है बेस्ट बेफोर क्या है इसे कौन रहा हूँ इनर्जी 441 कालरी काभोहड़िट 77 ग्राम शुगर इसमें से हैं 28 ग्राम अड़िट शुगर इसमें 27 ग्राम और डाट्री फाइबर अच्छा है इसके नदर फॉर ग्राम और डाट्री फाइबर बटेसेंचिल है हमारी बॉड़ी के लिए प्रोटीन साथ 10 ग्रा वला है त्ट टोटल इन टोटल फैट इन अल मिलाके 10.3 ग्राम्स इसमें आता है 5 ग्राम्स मोनो अंसाचुरेटेटेट आता है 3.8 ग्राम पॉलिय इन सैचुरेटेटेट वन ग्राम्स ट्रांस पाइट कुछ भी नहीं इन कोलिस्टरोल 2.2 मिलिग्राम और सोडियम 2.73 ग्राम और यह बना हुआ है आप देख सकते हैं रिफाइन फ्लार शुगर वीट और रपाम ओयल सूजी यीस्ट मिल्क सॉलिड ग्लूटेन वीट ब्रान और कॉमन सॉल्ट और इसके अंदर और एंटी ऑक्सिदेंट्स भी है और ट्रीट्मेंट एजेंट्स भी हैं इसके अंदर तो चलिए हम यह पहले ट्राई करके देखते हैं और इसका रेट में बता दूए यह है चालीस रुपए का आता है वैसे आता तो 273 ग्राम का प्लस इसमें 27 ग्राम एक्स्ट्रा मिलाके 300 ग्राम का हो गया आप यहां जड़ दे काफी अच्छा पीस आई देख सकते हैं काफा इच्छा काफ्ट मेठा बद अच्छा मिठा चाए और डूध के साद बाह। अछन लगे रहे हैं काफी लीटे काफी पुर। सुन सकते होंगे जैसे मैं चबा रहा हूं और बहुत अच्छा मेरे को बहुत स्वाज लगा है यह और बहुत ही ज्यादा डिलेश्यस है आप जरूर ड्राइ कर सकते हैं इसको बहुत अच्छा है पतांगेली का यह वाला मिल्क आटाम डूद रस जो है तो चलिए आप हम आते की सोया मार्केट करता है और जी एचे फूट प्रोड़क्ट इसको बनाता है यह बीचे आप देख सकते हैं सारा यह अगर आप देख सका है क्लियरली तो दिखेगा ने इसमें और इसके अंदर भी वही है वीट फ्लार रिफाइंड शूगर पाम वाइल यीस सेमोलीना मतब सूजी मिल्क सॉलेड एडिबल कॉमन सॉल्ट कार्डेमम इसके वही एलाची वाला तो कार्डेमम ड़ा हुआ है मिट उतना जिन्सको ग्लूटेन की इलर्जी है वह दोनों ना सेवन करें इसका दोनों में ग्लूटेन है और यह आल्सों कंटेंस वीट उन मिल्क इसमें भी है इससे 434.8 टोटल इनर्जी है किलो कैलरीज में तार्बोहेड़ेट 79.9 ग्राम्स शुगर है 26.5 ग्राम्स अड़ेट शुगर है 26.1 ग्राम्स डाटरी फाइबर 2.6 ग्राम्स इसमें और इसमें 4.4 ग्राम्स तेजी मतलब यह बहुत अच्छा है थाने के लिए इसमें प्रोटीन है टोटल फैट है 8.6 ग्राम्स इसमें और सोडियम है 287.3 मिली ग्राम्स नमक भी है इस तो ग्लुटेन वाली इलर्जी जिनको है वो ना खाएं यह दो यह मैं आपको बताना चाहता हूं तो चलिए इसको खुल के देखते हैं जैसे मैंने बता दिये दोन और स॥ाइसट्रममी कि इसमें फ्री दिया गया उसको मिलाके 300 ग्राम मुथ देखते हैं तो इसको भी खुल के खा के देखते हैं पएज हम लोकल बेक्री से जो हमारे मार्केट मेरि में नौर्मल जो लोकल बेकरी में दस्कर करती मार्केट में उनसे अम राज के लहते हूं तुमने में अलाइची की स्मेल आ रही है पूरे पूरा एलाइची के फ्लेवर आ रहा है और यह भी मीठा है काफी क्रिस्प क्रश्ची है चाई के साथ तो बहुत ही रंग ला देगा यह रसा अगर आप ट्राइख करेंगे तो बहुत अच्छा रसा है मेरे को इनौनों रस बहुत पसंद आये हैं और कई बार होते हैं मार्केट से लेते हैं कोई फीका होता है कोई बहुत जादा मीठा निकलता है यह मीठा भी है आपको मदा भी आएगा खाके अब खाके क्रंची क्रिस्पी पूरा है और हां एक बर जब यह पैकेट खुई यह तो यह सोगी हो जाएंगे फिर खाने लाइक नहीं रहेंगे वह तो किसी भी रस के साथ हो सकता है तो दोनों वर्थ रिक्मेंडेंगे दोनों बहुत अच्छे और आपको यह वीडियो पसंद आया होगा मेरा यदि आया होगा इसे जादा सा लाइक करें चैनल पर नए ह तो दो बीक्त वर्थ üs24 दोनों पर आपको यहीडि़िक प्ला पर गे रखे।ka